आप सभी को मेरा प्रणाम। pet fulne ki samasya एक बहुत बड़ी समस्या है। कई बार खाना खाने के बाद पेट फूल जाता है, आप खाते थोड़ा हैं लेकिन पेट ऐसा लगता है जैसे बहुत ज़्यादा खा लिया हो, या कई बार कुछ खाया भी नहीं लेकिन फिर भी पूरा दिन पेट फूला रहता है। ये बहुत बड़ी समस्या है, बहुत लोगों को रहती है। आप में से भी अनेक लोगों को होगी, आपके मित्रों को होगी। तो आप इस वीडियो को पूरा देखें और आज मैं इस वीडियो में आपको इसका परमानेंट समाधान बताने जा रहा हूं। किन कारणों को आप ठीक करेंगे तो आपके पेट की ये समस्या ठीक होगी और कुछ औषधि क्या आप इसमें ले सकते हैं। तो इस वीडियो को आप Share जरूर करें ताकि अधिक से अधिक लोगों तक ये जानकारी पहुंचे और उनको लाभ मिले। सबसे पहली बात, जिनका पेट फूलता है तो उनके पेट में वायु का संचरण ज़्यादा मात्रा में हो रहा है। जब आप खाना खाते हो तो सबसे आपको ध्यान रखने की आवश्यकता है कि आप धीरे-धीरे चबाकर भोजन करें। आराम से भोजन करेंगे तो आपके pet fulne ki samasya में 50% तो यहीं से ही आराम हो जाएगा। दूसरा, भोजन के तुरंत बाद पानी ना पिएं। भोजन के साथ पानी यदि पीने की आपको आवश्यकता लग रही है, आपका गला सूख रहा है, भोजन इस तरह का है कि थोड़ा ड्राइनेस ला रहा है आपके गले में, तो आप एक दो घूंट पानी पिएं। अब पानी कब पिएं? पानी आपको पीना है लगभग 45 मिनट्स से डेढ़ घंटे के अंतराल में। कम से कम 45 मिनट का तो आपको अंतर रखना ही है भोजन के में और पानी में, या डेढ़ घंटा अति उत्तम है। तो आप अपने आदत के अनुसार इस समय को निर्धारित कर लें। समय पर भोजन जरूर करें। जब आपके भोजन का जो समय निश्चित किया है, अगर कोई सुबह 8 बजे आप सुबह का भोजन करते हैं, ब्रेकफास्ट करते हैं, तो दोपहर में 12 से 1 बजे आपको लंच कर लेना चाहिए। तो इस समय को आप निश्चित रखें। शाम को भी आप फिर सूर्यास्त होने तक भोजन कर लें। सूर्यास्त होने के बाद जो भोजन करते हैं और उसके तुरंत बाद आप सोने चले जाते हैं तो ये बहुत खतरनाक स्थिति है। इससे भी डाइजेशन बिगड़ता है, गैस्ट्रिक इश्यूज होते हैं, एसिडिक प्रॉब्लम्स होती हैं और pet fulne ki samasya आपकी बनी रहती है। तो रात्रि में अगर आप लेट भोजन करते हैं तो कम से कम भोजन करने में और सोने में 2 घंटे का अंतर बनाए रखो।
इन बातों को यदि आप थोड़ा ध्यान रखेंगे तो आपकी काफ़ी हद तक पेट फूलने की समस्या में आराम मिलेगा। अब आपको करना क्या है, आपके पास छोटी हरड़ आपके घर में भी मिल जाती है और घर में यदि नहीं है, आप नहीं रखते घर में, तो आप मार्केट से खरीद लेंगे। छोटी हरड़ इस तरह की होती है, ये देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ। ये छोटी हरड़ होती है। इसका आपको क्या करना है, ये एक छोटी हरड़ आपको खाने के बाद खानी है। खानी कैसे है, इसको थोड़ा तवे के ऊपर रोस्ट कर लें हल्का। जब आप रोस्ट करते हो तो ये फूल जाती है, तो इसको आप फूलने के बाद तवे से उतार लें और ठंडा करके इसको, इसकी पाउडर फॉर्म में इसको बना लें, इसका चूर्ण बना लें। उसमें थोड़ा काला नमक मिक्स कर लीजिए और स्वाद अनुसार काला नमक डालने के बाद आप इसमें थोड़ा अजवाइन की मात्रा भी मिक्स कर लीजिए। अजवाइन को भी थोड़ा रोस्ट कर सकते हैं आप, या बिना रोस्ट किए भी आप ऐसे भी उसको पाउडर बनाकर इसमें मिक्स कर लीजिए। अब आपको करना क्या है, भोजन आपने जब किया तो भोजन के तुरंत बाद आपको इसका आधा चम्मच, जो टेबल स्पून होती है वो आधा चम्मच आपको लेना है और दो घूंट पानी के साथ आप उसको ले लीजिए, तो आपको गैस्ट्रिक प्रॉब्लम में बहुत आराम मिलेगा। या आप अगर इसको पाउडर नहीं बनाना चाहते तो साबुत भी इसको खाया जाता है। केवल आप इसको भून के रख लें, उसमें आप इसको थोड़ा लेमन डाल लें और एक खाना खाया उसके बाद में आपने दो हरड़ आप इसको मुंह में रख के चबा लीजिए। खाने के साथ भी चबा सकते हैं। कई बार इसका टेस्ट थोड़ा कसेला होता है तो कसेले टेस्ट के कारण आप इसको भोजन के बीच में भी ले सकते हैं। तो इससे आपको पेट की लगभग सौ प्रकार की बीमारियों से ये अकेली आपको हरड़ ठीक करती है। पेट फूलना ही नहीं, आपको दूसरी जो समस्याएं हैं, एसिडिक प्रॉब्लम रहती है, खाना देर से पचता है, मोटापा बढ़ जाता है, वाटर टेंशन की प्रॉब्लम होती है, तो इन सारी समस्याओं में ये छोटी हरड़ आपके काम करती है। योग का अभ्यास जरूर करें, पवन मुक्तासन जरूर कर लें जिनको pet fulne ki samasya है। पाँच मिनट पवन मुक्तासन में आप घुटनों को मोड़कर लेटे रहें। सुबह खाली पेट जरूर करें और जो मैंने दूसरी बातों को ध्यान में रखने के लिए बताया उन पर ध्यान दें। अपने जीवन को आप स्वस्थ बनाएं, अपने आप को ऊर्जावान बनाएं। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम फिर जल्द मिलेंगे। आप सबके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं।